कस्रावत खेतर में कुछ दिनों पहले 15 कोगू के अचानक मोथ हो गई लगातार ये घटना करम बना हुआ है कुछ लोगों ने बर्ड फ्लू से मोथ की आशंका में पशुची की सभी भाग को सूचना दी इस्तारी रोगोद्वारा बताया गया है कि परिसर के पास बर्गत के पेड़ पर कववे रहते हैं लेकिन पिछले कुछ दिनों से पक्षी पेड़ से गिर रहे हैं उन्हें पानी भी पिलाया लेकिन वे बच नहीं पाए पक्षियों के सेंपलों की जाज रिपोर्ट पाजिटिव आई है पशुची की सक ललित पाटिदा ने बड़ फ्लू की पुष्टिगी साथ ही कुछ दिनों के लिए मुर्गी और अंडे के आवा गमन पर भी रोक लगा दी है कसरावत तहसिल से अकिल खान की रिपोर्ट रिफ दिए जा रहे हैं कि इनके स्वास्तके निरन्तर निग्रानी रखें और किसी भी प्रकार के इसमें लक्षन से दिखाई धे जो सामान जैसे आटके हैं जिसे सर्दी युगाम है खाने में कमी हो अंडों में प्रोडक्शन में कमी हो तो तुरंत पसु चिकी साले से संबर्थ करें ताकि उनका स्वास्त का प्रेक्शन किया जा सकते आगाम कारवाइट लिए सब्सक्राइब को सुरक्षा की देश्टी से सब्सक्राइब की जो भी पॉल्ट्री वालक है उनको यह बताया है कि वसु और उनके जो पॉल्ट्री जाए उनका निरंतर मिग्रानी में रखें किसी भी प्रकार के लक्षन डिखते हैं सर्दी युगाम के तो पसु चिकी साले से संबर्थ करें और उनका उप्चार करवा सब्सक्राइब देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब दरें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें